राष्टिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत की केंद्रिये शैक्षिक प्राध्योगी की संस्थान दोरा प्रस्तु थे धनी कारेक्रमों की शंखला क्या है हमारे चारों ओर? क्या है हमारे चारों ओर? भूगोल शिक्षन के कारेक्रमों की शंखला के अंतरगत अब प्रस्तु थे उच्चतर माध्धमिक कक्षा के चात्रों हे तु एक वारता वारता का यह कारेक्रम NCERT दोरा प्रकाशित भूगोल की पाठ्थे पुस्तक भारत, लोग और अर्थ विवस्था में संकलित पाठ पर आधारित है वारता का शीर्षक है पर्यावरन प्रदूशन के अंतरगत भूमी प्रदूशन की समस्या विकास की प्रक्रिया में पर्यावरनिये गुणवत्त के घटने से अनेक पर्यावरनिये समस्याएं उत्पन हो जाती है विकास के लिए प्रक्रितिक संसाधनों का अधिकादिक उप्योग किया जाता है जब तक उप्योग का पारितंत्रिय सिध्धान्तों से तालमेल बना रहता है तब तक कोई हानी नहीं होती है आधुनिक प्रध्योगी की से संपन्न मानव परस्थित्यों की कोई परवाह नहीं करता तथा अनेक पर्यावर्णिय प्रदूशन पैदा करता चला जाता है इससे स्त्री पूरुशों सभी के स्वास्ते और जीवन की गुणवत्ता पर बुरा असर पढ़ता है प्रदूशन की व्याख्या इस प्रकार की जा सकती है मानविय क्रिय कलापों से उत्पन अप्षिष्ट उत्पादों से कुछ पदार्थ और उर्जा मुक्त होती है जिससे प्राकर्तित पर्यावरण में कुछ परिवर्तन होते हैं ये परिवर्तन प्रायह हानिकारक होते हैं प्रदूशन की पहचान के लिए प्रायह तीन कसोटियों का उप्योग किया जाता है। प्रदूशन कई प्रकार का होता है। प्रदूशन के किसी भी रूप को प्रदूशक कहा जाता है। ये गैस, तरल या ठोस रूप में हो सकते हैं। भूमी प्रदूशन में रास और म्रदा तथा वनस्पति के आवरण का प्रदूशन शामिल है। म्रदा की गुणवत्ता के घटने के ये कारण है। म्रदा अपरदन पौधों के पोशक तत्वों में कमी, म्रदा में सूक्ष्म जीवों का घटना, नमी की कमी, विभिन्न हानिकारक तत्वों का संकेंद्रन आदे। अपरदन, प्राकृतिक और मानविय दोनों प्रकार के कारकों से होता है। निर्वनी करण, अतिचराई और भूमी का अनुचित उपयोग भी अपरदन की गति को तेज कर देते हैं। एक अनुमान के अनुसार, देश की तेरह करोड हेक्टेर भूमी अपरदन की समस्याओं से पीडित है। केवल स्थानांतरी क्रिशी के कारण ही, तीन करोड हेक्टेर भूमी अपरदन से प्रभावित है। अपरदन की अतरिक्त म्रदा के लमणी करण और जल भराव के कारण है। भूविज्ञान की द्रष्टि से अनुपयोग तक्षेत्रों में बांधूं, जलाशयों, नहरों और तालाबों का निर्मान। नहरी सिंचाई का अत्यधिक उपयोग और अप्रवेश्य चट्टानु वाले क्षेत्रों में बाढ़ के पानी का रोख मोडना। इनके द्वारा भूमी की संभावित क्षमता कट्ती है। अति सिंचाई के कारण देश के उत्तरी मैदानों में लवणी और ख्षारी ख्षेत्रों में बृत्थे हुई है। सिंचाई मृदा की सनरचना को भी बदल देती है। इनके अलावा रासायनिक और वरक, पीडक नाशी, कीट नाशी और शाक नाशी मृदा के प्राक्रतिक, भौतिक, रासायनिक और जैविक गुणों को नश्ट करके मृदा को बेकार कर देते हैं। रासायनिक और वरक, मृदा के सूक्ष्म जीवों को नश्ट कर देते हैं। ये जीव, मृदा में नाइट्रोजन परिवर्तन का कार्य करते हैं। ये अन और वरता में व्रधि करते हैं, तथा मृदा की जल धारन ख्रमता को घटा देते हैं। इनके कुछ अंश फसलों में चले जाते हैं, जो मानव के लिए धीमे विश्का कारे करते हैं। इसी प्रकार कीणों को मारने के लिए उपयोग में लाए जाने वाले कार्बनिक फॉसफेट के योगिक मृदा में लंबी अवधि तक बनी रहकर, उसके सूक्षम जीवों को नश्ट करते रहते हैं। उद्योगिक और नगरिय अप्षिष्टों का अनुचित निप्टान तथा नगरिय और उद्योगिक खेत्रों के निकट प्रदूशित मल जल से की गई सिंचाई भी मृदा का रास करती हैं। उद्योगों और नगरों के अप्षिष्टों के विशैले रासायनिक पदार्थ आसपास के खेत्रों की मृदा में मिलकर उसे प्रदूशित कर देते हैं। इसके अलावा कारखानों तथा अन्य स्रोतों की चिमनियों से निकलने वाले गैसीय और ठोस कनकीय प्रदूशिकों को उड़ाकर हवा सुदूर ख्षेत्रों तक ले जाती है। विशैले पदार्थों से युक्त ये प्रदूशक मृदा में मिलकर उसे प्रदूशित करते हैं। कारखानों से निकलने वाली गंधक अमली ये वर्षा का कारण है। इससे मृदा में अमलता बढ़ती है। कारखानों और सीमेंट के चूना बनाने वाली भट्टियों, कोईले की खानों, मोटर वाहनों, ताप बिजली घरों, आदि से भारी मात्रा में निकलने वाले गंधकीय पदार्थों के द्वारा मृदा का बढ़े पैमाने पर प्रदूशन होता है। पर्यावरन प्रदूशन की अंतरगत भूमी प्रदूशन की समस्या अभी आप सुन रहे थे ये वारता वाचक थे अमिताब वर्मा विशे संयोजक प्रफेसर राम जन्म शर्मा, विशे संपादन आरपी मिश्र, आलेक, एसके शर्मा, नर्मान संचालन प्रभुदयाल खट्टर, ध्वन्यंकन सतीश्टलाडे और दीपक पांडे, नर्मान सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी तथा नर्मान इवं वंदना अरिमर्दन